हिंदी में यूपीएससी की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।
नमस्कार, StudyIQ IAS हिंदी में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं virad dubey. दोस्तों, आज श्रृंखला की अगली कड़ी में जुड़ेंगे और स्पेक्ट्रम के माध्यम से जो हम आधुनिक भारत के इतिहास को कवर कर रहे हैं उसमें क्या कुछ जानेंगे, आइए एक बार देख लेते हैं। आ, आगे बढ़ेंगे उससे पहले हम ये भी आपको बता दें कि आ, अगर आप हमें किसी भी प्रकार से फॉलो करना चाहते हैं तो फेसबुक और इंस्टाग्राम पे सेम आईडी है virad dubey, यहाँ पे आप फॉलो कर सकते हैं। इनफैक्ट आप टेलीग्राम में भी virad dubey के नाम से आप मुझे सर्च करोगे तो हम आपको आसानी से मिल जाएंगे। लेकिन अगर आप लिंक क्लिक करके क्लिक करना चाहते हैं तो लिंक होगी t dot M E virad dubey zero one, या फिर आप सिंपली इसे स्कैन कर लें तो हमारे साथ में आसानी से जुड़ सकोगे। एक और महत्वपूर्ण बात आपको बता दूं कि आज हमारा जो चैप्टर है वो स्वतंत्रता के संघर्ष का है और स्वतंत्रता के संघर्ष में आज हम क्रांतिकारी चरण की तरफ आगे बढ़ेंगे, तो उनके बारे में इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो बताने का हम आपको प्रयास करेंगे। ठीक है, स्वतंत्रता के संघर्ष का क्रांतिकारी चरण, क्रांतिकारी चरण जो है उसके ऊपर हम थोड़ा सा नजर डालेंगे। ठीक है, आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बहुत अच्छी तरीके से बता देना चाहता हूं, बहुत स्पष्ट रूप से बता देना चाहता हूं कि यदि अगर आप StudyIQ IAS हिंदी के प्लेटफॉर्म पे जुड़े हैं और उसके साथ साथ अपने आपको पेड बैच में भी जोड़ना चाहते हैं तो इस समय जो पेड बैच शुरू हुआ है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये P two I paid batch है, आप इस P two I paid batch से जुड़ सकते हैं शुरुआत से ही। और इसमें जुड़ने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, आपको या तो फिर एप्लीकेशन पे जाना है या फिर वेबसाइट पे जाना है। इन दो जगहों पर जाकर के आपको इनरोल करना है। आपको UPSC IAS prelims to interview P two I batch के तीन बैच दिख रहे होंगे। एक इंग्लिश मीडियम के लिए दिख रहा होगा, एक इंग्लिश के लिए दिख रहा होगा और एक दिख रहा होगा आपका हिंदी के लिए। तो जो हिंदी वाला है, हिंदी की पूरी टीम आप समझते हैं, उसमें आप मुझे भी देख सकते हैं। ठीक है, तो उसको देख करके आप उस बैच में एडमिशन ले सकते हो। हालांकि अगर आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं और इंग्लिश मीडियम में पढ़ना चाहते हैं या फिर इंग्लिश आपके लिए ज़्यादा ईजी है तो आप इंग्लिश बैचेज या इंग्लिश बैचेज में भी एडमिशन ले सकते हैं। तो कोड आपको सभी में यही यूज़ करना है, विरद लाइव कोड। ठीक है, सो ईजिली आप इस कोड का इस्तेमाल करके आ, अपनी जो प्राइस है उसको सेवेंटी थाउजेंड से रिड्यूस करके twenty nine thousand nine hundred ninety nine कर सकते हैं। तो इसको ज़रूर कर लीजिए। मुख्य बात इसमें यह है कि आपको प्री केवल निकालना है और प्री निकालने के बाद आपको आ, मुख्य परीक्षा और इंटरव्यू, इन दोनों के लिए हम आपको आवासीय सुविधा प्रदान करेंगे। और ये आवासीय सुविधा जो है यानी रेजिडेंशियल प्रोग्राम जो है ये आपके लिए इसी सब फी में इंक्लूडेड है, निःशुल्क है। और साथ ही साथ आपको बुक मटेरियल वगैरह भी मिलेंगे, इसमें बुक्स भी मिलेंगी, हार्ड कॉपी, पीडीएफ नहीं, पीडीएफ तो जाएगा ही, लेकिन हार्ड कॉपीज भी आप लोगों को बुक्स जो StudyIQ की हैं वो निःशुल्क यहाँ पर प्रदान की जाएंगी। और बहुत सारी सुविधाएं हैं अद्वितीय रूप से जो आपको इसमें मिलने वाली हैं। जैसे अलग से आपको प्रीलिम्स की तैयारी करने का एक मौका मिलेगा जनवरी के बाद से, एक अलग मोड में, एक अलग तरीके से, ठीक है। तो वो सब चीज़ें आपको StudyIQ IAS के प्लेटफॉर्म पे मिलने वाली हैं। चलिए लेक्चर की कर लेते हैं शुरुआत और हम आपको अब जानकारी देते हैं आज के लेक्चर की कि लेक्चर में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं। जैसा कि मैंने बताया कि आज हम लोग पढ़ेंगे तृतीय चरण है, एक तरीके का ये क्रांतिकारी चरण है। ये क्रांतिकारी चरण के बारे में आज हम लोग जानेंगे, ठीक है। भारतीय स्वतंत्रता आंदोलन जब से शुरू होता है तो उसमें विभिन्न चरणों को हमें देखना होता है। तो उन्हीं में से आज हम देखेंगे कि जब उदारवादी जो स्टेप है, उदारवादी जो समय है, वो जैसे जैसे धीरे धीरे बीतने लगा तो मैंने आपको बताया कि उसमें गर्मपंथी प्रक्रियाएं आनी शुरू हो गई, गर्मपंथी जो लोग थे वो आने शुरू हो गए, उग्र राष्ट्रवाद जो है वो जन्म लेने लगता है। तो जो गर्मपंथी विचारधारा है ना, गर्मपंथी जो विचारधारा है, गर्मपंथी विचार, इस गर्मपंथी विचार को हम लोग दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो आपका है उग्र राष्ट्रवाद, एक आपका है उग्र राष्ट्रवाद, और एक है आपके क्रांतिकारी। एक क्या है आपके क्रांतिकारी। तो एक तो आपका उग्र राष्ट्रवाद दिखता है, इसको आप अल्ट्रा नेशनलिज्म कह सकते हैं, और एक बहुत है जो मरने मारने के लिए भी तैयार हैं, जो क्रांति में अगर हम कहें कि अगर उन्हें आवश्यकता पड़ती है तो वो हिंसक तरीका भी अपना लेते हैं, अपनाएंगे भारत को अल्टीमेटली आज़ाद कराने के लिए, तो वो है एग्रेसिव नेशनलिज्म। इनको हम क्रांतिकारी कह रहे हैं। ये अल्ट्रा नेशनलिज्म है, ठीक है। और ये क्या है, ये हैं आपके जिनको क्रांतिकारी कह सकते हैं, या फिर यूं कह सकते हैं कि ये बहुत ही ज्यादा एग्रेसिव होते हैं, एग्रेसिव नेशनलिज्म। तो ये दो अलग अलग तरीके के विचार हैं। क्रांतिकारी जो दल है वो भी उग्र राष्ट्रवाद ही है, लेकिन उग्र राष्ट्रवाद क्रांतिकारियों का जो है वो हिंसात्मक उपायों को भी लेकर के चलने का प्रयास करता है। यानी वो हिंसात्मक उपायों से मतलब जूझता, उसका प्रयोग करने से उसको जो है हिचकिचाहट नहीं होती। तो ये रास्ता भी हमको देखने को मिलता है। क्रांतिकारियों की भी अगर हम बात करें तो आप लोगों ने आ, कुछ बड़ी संस्थाओं के नाम सुने होंगे और उनके द्वारा जो क्रांति की जो घटनाएं हैं उनके बारे में सुना होगा, जैसे एचआरए के बारे में सुना होगा, एचएसआरए के बारे में सुना होगा संभवतः। तो हम एचआरए या फिर एचएसआरए के ऊपर चर्चा करेंगे, लेकिन वास्तविक रूप में क्रांतिकारी भावनाएं जो हैं वो जो 1920, 22 या 25 के आसपास आप देखते हैं उससे थोड़ा सा पहले से भी शुरू हो जाती हैं।
उससे थोड़ा सा पहले से भी शुरू आती हो जाती हैं। जैसे मैंने आप लोगों को जब कुछ आ, आ, ये कह सकते हैं कि विद्रोहों के बारे में जब पढ़ाना शुरू किया था तो उसी में एक विद्रोह पढ़ाया था, रामोसी विद्रोह। एक विद्रोह कौन पढ़ाया था? पढ़ाया था रामोसी विद्रोह, ठीक है, जो कि मैंने आपको बताया था कि बलवंत फड़के जो हैं, है ना, उनके द्वारा शुरू किया गया था। रामोसी विद्रोह जो है, रामोसी विद्रोह किसके द्वारा शुरू किया गया? बलवंत फड़के के द्वारा शुरू किया गया था। तो वासुदेव बलवंत फड़के, तो आप जानते हैं कि वो भी एक क्रांतिकारी घटना थी। इनफैक्ट यहां से भी हम जो क्रांतिकारी घटनाएं हैं वो लेकर के चल सकते हैं। 1879 में आपका ये विद्रोह हुआ पूना में। इसी तरीके से कुछ राजनीतिक जो लोग थे उनकी हत्याएं करी गई। चापेकर बंधुओं ने ये प्रयास किए, ऐसा करके आपको मैंने बताया था कि पुणे में प्लेग फैल गया था, तो प्लेग की जो समिति की जांच करने वाला जो अधिकारी था, रेंड एंड आयर्स जो थे, उन दोनों की हत्या करने का प्रयास किया गया था, हत्या किया गया था चापेकर बंधुओं के द्वारा। बाद में उन्हें पकड़ करके फांसी की सजा भी दे दी गई थी, है ना। इसी तरीके से कुछ दूसरी क्रांतिकारी संस्थाएं भी हैं जो स्टैब्लिश होती हैं, जिसमें एक इंपॉर्टेंट है मित्र मेला, मित्र मेला, अभिनव भारत, अभिनव भारत। अब अभिनव भारत और मित्र मेला जैसी जो संस्थाएं, अगर उसकी हम बात करें तो वास्तविक रूप में गणपति उत्सव मनाने के सिलसिले में 1899 में ये मित्र मेला जो है वो शुरू हुआ था, ठीक है। 1899 में मित्र मेला शुरू हुआ था और ये शुरू किया गया था वीडी सावरकर, वीडी सावरकर के माध्यम से। अब वीडी सावरकर का ये जो मित्र मेला है, इसकी जो शुरुआत करी गई है 1899 में, यही मित्र मेला आपको चल करके 1904 में, यही जो मित्र मेला है यही 1904 में इसको चेंज करके अभिनव भारत किया गया है, ठीक है। तो अभिनव भारत जो है कह लीजिए या फिर मित्र मेला कह लीजिए, एक ही बात है जो कि वीडी सावरकर जी के द्वारा शुरू किया गया था। इसका नाम जो है वो अभिनव भारत समाज या अभिनव भारत के नाम से इसको जाना गया। तो अभिनव भारत से संबंधित एक प्रमुख क्रांतिकारी घटना आपको देखने को मिलती है जो कि नासिक हत्याकांड के नाम से या नासिक षड्यंत्र के नाम से जाना जाता है। नासिक षड्यंत्र के नाम से इसको जानते हैं। और इसी नासिक षड्यंत्र में दोषी पाए जाते हुए इसमें एक प्रमुख कार्यकर्ता थे जिनका नाम था गणेश सावरकर। इसी के अभिनव भारत के एक प्रमुख कार्यकर्ता थे जिनका नाम था गणेश सावरकर। तो गणेश सावरकर को गिरफ्तार कर लिया गया था नासिक हत्याकांड में। नासिक के डीएम की हत्या करी गई थी, तो इसी में जो है इनको गिरफ्तार करके काला पानी की सजा दी गई थी, काला पानी सजा इनको मिली थी। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये भी एक क्रांतिकारी दल है अभिनव भारत या मित्र मेला जो है, ये भी एक प्रकार का क्या है, काला पानी की सजा देने इसमें भी मिली है, क्रांति इसमें भी हुई है।
ठीक है, इसी तरीके से ये आपके महाराष्ट्र कह सकते हैं कि इसके क्रांतिकारी संगठन है। इसी तरीके से बंगाल के कुछ क्रांतिकारी संगठन भी हुए, बंगाल में भी क्रांतियां हुई, ठीक है, और बंगाल के भी क्रांतिकारी संगठन जो है छोटे मोटे हमको देखने को मिलते हैं। अब बंगाल में जो आंदोलन शुरू हुआ है वो तो हमको देखने को मिल ही रहा है कि बंगाल विभाजन से शुरू होता है, जन आक्रोश बहुत ज़्यादा है निश्चित तौर पर, तो उसको लेकर के भी बहुत ज़्यादा लोग क्रुद्ध हैं, यानी कि शिक्षित वर्ग जो है वो भी कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स से घृणा कर रहा है। तो ये सब चीज़ें हमको देखने को मिलती है। तो बंगाल में इन सब चीज़ों को रिप्रेजेंट करने वाली जो क्रांतिकारी संस्था है, आंदोलनकारी संस्थाएं तो हैं ही, लेकिन क्रांतिकारी जो प्रमुख संस्था है वो है anushilan samiti. वो क्या है? अनुशीलन, anushilan samiti है। और जो anushilan samiti है ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार इसके इर्द गिर्द क्वेश्चंस बनते हैं। ये एक प्रकार की गुप्त गुप्त क्रांतिकारी संगठन है। गुप्त क्रांतिकारी संगठन का मतलब आपको भी मालूम होना चाहिए कि भारत में जो क्रांतिकारी लोग हैं उनको कहीं ये तो है नहीं कि हथियार खुलेआम वो ले जा सकते थे, उनके ऊपर आर्म्स एक्ट लग जाते थे, तो इनको गुप्त तरीके से ही, और रुपया पैसा भी नहीं है अपने पास खुद का कि अपने अगर खुद के हथियार भी बनाने हैं तो वो कैसे बनेंगे, या कहीं पर भी कोई भी प्रोजेक्ट करना है तो वो प्रोजेक्ट बिना पैसे के कैसे होगा। तो स्वाभाविक सी बात है कि एक गुप्त क्रांतिकारी संगठन के तौर पर ही काम करता था। लेकिन वास्तविक रूप में अगर हम देखें तो ये इसकी शुरुआत कैसे होती है? ये शुरुआत होती है बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय के बताए गए मार्ग को फॉलो करने से। तो इसके ये एक प्रकार से anushilan samiti एक प्रकार से व्यायामशाला है। 1902 में व्यायामशाला के रूप में इसकी शुरुआत की गई थी। 1902 में एक व्यायामशाला के माध्यम से इसकी जो है क्या की गई थी, शुरुआत की गई थी। और ये 1902 में जो व्यायामशाला के माध्यम से शुरुआत की गई है, और इसके जो लोग हैं वो शारीरिक रूप से पुष्ट बनाते हैं अपने आप को, और जो विचार हैं जो विचार हैं वो बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय जी के हैं। बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय इनके जो है वो विचार को फॉलो करते हैं, और जब इनके विचार को फॉलो करते हैं तो उसी को बोला जा रहा है अनुशीलन। अनुशीलन, ये इनके विचारों का अनुशीलन कर रहे हैं। तो यही जो व्यायामशाला है 1902 में जो स्टैब्लिश हुई है, इसी व्यायामशाला के लोगों को ही जो संस्था बना रहे हैं इन्हीं को ही हम लोग anushilan samiti बोल रहे हैं। भारत anushilan samiti के नाम से इसको जाना जा रहा है। प्रथमनाथ मित्र और चितरंजन दास इसके प्रमुख सदस्य हैं। प्रथमनाथ मित्र और चितरंजन दास, चितरंजन दास जिनको आप सी आर दास भी कह सकते हैं, सी आर दास, ये सब लोग क्या हैं, ये इसके प्रमुख लोगों में से हैं, महत्वपूर्ण लोगों में से हैं। इसमें अरविंद घोष जी भी हैं, सुरेंद्रनाथ ठाकुर भी हैं इसमें, और आप लोगों ने भगिनी निवेदिता का नाम सुना होगा, या सिस्टर निवेदिता जिनको कहते हैं, सिस्टर निवेदिता।
तो सिस्टर निवेदिता भी इसी से जुड़ी हुई हैं। anushilan samiti के बाद में बहुत सारी संस्थाएं भी खुली, तो अलग-अलग जगहों पर उन संस्थाओं ने भी काम किया। इनके कुछ समाचार पत्र वगैरह भी हुआ करते थे, जिसको वो अपने माध्यम, अपना जो जो प्रचार का माध्यम है वो बनाते थे। इसी की एक शाखा के रूप में ढाका में भी एक anushilan samiti खोली गई थी, जिसको ढाका anushilan samiti कहते थे। ढाका anushilan samiti ये इसी की जो है एक संस्था है या इसी की एक शाखा है जो ढाका में खोली गई थी 1905 में। पुलिन बिहारी और प्रथमनाथ मित्र इसमें भी है। पुलिन बिहारी और जो इसमें प्रथमनाथ मित्र थे वो प्रथमनाथ मित्र जो है वो यहाँ पर भी है। और ये इस्टेब्लिश हुआ है आपका तकरीबन 1905 में। तो ये सब भी क्रांतिकारी संगठन ही हैं जो कि जो कि ब्रिटिशर्स का विरोध करते हैं, उन्हें उनके सामने झुकते नहीं हैं, डराते धमकाते सब कुछ करते हैं उन्हें। जब मौका मिलता है तो जो बड़े अधिकारी हैं उनको अपने चपेट में भी लेते हैं। इस संस्था के माध्यम से एक युगांतर नाम की पत्रिका निकलती थी। तो युगांतर नामक पत्रिका जो है वो निकालने वाली जो समिति है उसको बोल रहे हैं युगांतर समिति। ठीक है, इसी तरीके से एक समिति है युगांतर समिति। तो युगांतर समिति की एक पत्रिका थी बहुत ही फेमस, उसका नाम ही था युगांतर। और आप लोगों ने युगांतर पत्रिका के बारे में भी बहुत सुना होगा। वरींद्रनाथ घोष जी ने इसको लीड किया है, वरींद्र नाथ घोष। ठीक है, वरींद्रनाथ घोष जी जो हैं, या बरींद्रनाथ घोष कहीं कहीं लिखा रहता है, उनके नेतृत्व में बंगाल की जो भी क्रांतियां हैं उस क्रांति को लीड किया गया था। तो आप लोगों ने khudi ram bose का नाम सुना होगा, prafull chaki का नाम सुना होगा, तो ये इसी समिति से रिलेटेड थे, prafull chaki और खुदीराम खुदीराम khudi ram bose, ये सब लोग जो है इसी संस्था से संबंधित थे। लेकिन आपको अल्टीमेटली समझना है कि ये सब जो संस्थाएं हैं ये इसी anushilan samiti की अलग-अलग जगहों पर खुलने वाली शाखाएं हैं, उसी के ही हिस्से। इसी से जब ये नाम यहाँ पर आता है prafull chaki और khudi ram bose का, तो एक घटना याद आती है जिसका नाम है आपका मुजफ्फरपुर बम कांड। मुजफ्फरपुर बम कांड 1908 में यह घटना घटित होती है, 1908 में यह घटना घटित होती है, मुजफ्फरपुर बम कांड। अब मुजफ्फरपुर बम कांड जो है ये एक तरीके से देखा जाए कलकत्ता के एक, एक कलकत्ता का एक बहुत ही क्रूर मजिस्ट्रेट था जिसका नाम था डगलस डगलस किंग्सफोर्ड, किंग्सफोर्ड। तो डगलस किंग्सफोर्ड जो है ये जो भी जैसे पुराने इतने लंबे समय से चीज़ें क्रांति के रूप में या आंदोलन के रूप में चलती चली आ रही थी, तो तमाम सारे भारतीय गिरफ्तार होते थे। तो ये उनके ऊपर एनी how ये एक ऐसा मजिस्ट्रेट था जो ब्रिटिश गवर्नमेंट में इस बात के लिए फेमस था कि ये भारतीयों को बहुत सख्त सजा देता है, और भारत में इसलिए कुख्यात था कि भारतीयों के साथ एनी how ये अन्याय करके उन्हें कड़ी से कड़ी सजा देने का प्रयास करता है। तो ये चीज़ हमको यहाँ पर देखने को मिलती है डगलस किंग्सफोर्ड के माध्यम से। तो भारतीयों के बीच में काफ़ी अलोकप्रिय हुआ है और इसीलिए अब क्रांतिकारियों ने इसको निशाना बनाया है। तो जो ये युगांतर समिति है या anushilan samiti की जो एक शाखा है युगांतर समिति, इसी में ही एक गुप्त बैठक करी गई और इसी बैठक में इस समिति के लोगों ने khudi ram bose को जो है वो चुना और prafull chaki को चुना कि इसके ऊपर इसकी हत्या करने का एक प्रबंध किया जाएगा। तो इन दोनों लोगों ने, khudi ram bose ने और prafull chaki ने 30 अप्रैल 1909 को अपना षड्यंत्र जो है वो 30 अप्रैल 1909 इस दिन जो है अपनी इस घटना को उन्होंने अंजाम दिया और डगलस किंग्सफोर्ड की जो बग्घी जा रही थी उस बग्घी के ऊपर बम ब्लास्ट किया। लेकिन उसमें डगलस किंग्सफोर्ड बाल बाल बच गया, क्योंकि जिस बग्घी को इन्होंने जिसको कह सकते हैं फॉलो किया था काफी दिनों से कि इसका आना जाना क्या है, तो ये सब चीजें करी जाती हैं निशाना बनाने के लिए। तो डगलस किंग्सफोर्ड को भी इन लोगों ने किया था, prafull chaki और khudi ram bose, इन दोनों लोगों ने फॉलो किया था काफी दिन से। तो आज एक समय मिला था कि जब हम उस बग्घी के ऊपर बम ब्लास्ट कर सकते थे, लेकिन यहाँ पर एक चूक हो गई कि जिस दिन ये बम ब्लास्ट किया गया उस दिन डगलस किंगफोर्ड जो है इस बग्घी में नहीं था, बल्कि इसी डगलस किंगफोर्ड के एक वकील थे, इनके साथी थे और इनकी पत्नी थी, इन वकील की पत्नी और बच्चे थे। तो मतलब वकील भी नहीं थे, वकील भी इनके साथ में थे डगलस किंग्सफोर्ड के, लेकिन जिस बग्घी पे बम फेंका गया उसमें इस वकील के पत्नी और बच्चे थे जिनके ऊपर ये बम फेंका गया और ये ऑन द स्पॉट इनकी डेथ हो गई। हालांकि <clears throat> बाद में इनको लगा कि हमारा प्रोग्राम सफल हो गया, हमारी प्लानिंग जो थी वो सफल हो गई थी, क्योंकि जिस बग्घी को टारगेट किया गया था वो बग्घी वास्तविक रूप में किंग्सफोर्ड्स की ही थी। तो ये ऐसा लगा कि चलो ठीक है, चीज़ें सही हो गई हैं, लेकिन बाद में पता चला जब पुलिस ने इनको पकड़ा तब जाकर के पता चला कि ऐसा नहीं था। जॉन कैनेडी करके थे एक वकील, उनकी पत्नी और उनके बच्चे जो है वो मारे गए थे।
अब इसमें क्या हुआ कि जब दोनों ही लोग यहाँ से ये घटना को अंजाम देने के बाद जब भागे तो बिहार में ही किसी रेलवे स्टेशन पे इनको जो है पुलिस वालों को शंका हुई इनके ऊपर और उन्होंने इनको पकड़ने का प्रयास किया। तो इसमें वैनी रेलवे स्टेशन है वहाँ पर, तो वैनी रेलवे स्टेशन पे ये लोग पुलिस से घिर गए, जिसमें prafull chaki जो हैं उन्होंने अपने आप को तो स्वयं को गोली मार करके हत्या कर ली, यानी कि वो शहीद हुए, और khudi ram bose जो थे ये जीवित पकड़े गए। बाद में इन्हीं khudi ram bose को 11 अगस्त 1908 को, 11 अगस्त 1908 को, अरे ये भी डेट जो है 1908 है भाई, ये 1909 नहीं है, 1908 है, ये सही कर लेना। तो 11 अगस्त 1908 को क्या हो गया, इन्हीं को आ, फिर फांसी की सजा दे दी गई, फांसी की सजा। और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि उस समय ये नवयुवक हैं, जिसमें से अगर हम बात करते हैं khudi ram bose की, तो उस समय उनकी आयु मात्र 18 वर्ष है जब उनकी उन, उनको जो है फांसी की सजा दी गई। तो इस तरीके से कई सारे आपको क्रांतिकारी घटनाएं हैं वो देखने को मिलती हैं। तो ये मुजफ्फरपुर बम कांड है। और मैंने मैं आपको बता दूं कि आप अगर ये khudi ram bose के बारे में बहुत विशेष जानकारी चाहते हैं तो मैंने StudyIQ के प्लेटफॉर्म पे आप सर्च करिएगा khudi ram bose बाई virad सर, ऐसे करके सर्च करोगे तो मिल जाएगा। तो मैंने khudi ram bose जी का पूरा जीवन परिचय मैंने आपको दिया हुआ है। तो khudi ram bose का के बारे में पूरा जा करके आप देख सकते हो। उनके ऊपर अभी हाल ही में एक फिल्म भी आई थी, हाल ही में क्या साल भर हो रहे धीरे धीरे करके, ठीक है। इसी जैसी एक और घटना है जिसको हम लोग दिल्ली षड्यंत्र बोलते हैं। इसी जैसी एक और घटना है जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, दिल्ली षड्यंत्र या दिल्ली केस के नाम से भी इसको जाना जाता है। ये घटना 1910 में घटित होती है, 1910 में, माफ कीजिएगा 1910 नहीं है, 1912 है, 1912 है। दिल्ली के केस की अगर हम बात करें तो आप लोगों को मालूम है, मैंने अभी कल ही के लेक्चर में आप लोगों को बताया था कि 1911 में 1900, 1911 का जो समय है, इस 1911 में मैंने आप लोगों को बताया था कि दिल्ली को ट्रांसफर करने की बात की गई, राजधानी को ट्रांसफर करके दिल्ली किया गया, दिल्ली किया गया राजधानी, कहाँ से, कलकत्ता से। और ये घोषणा करी गई थी 1911 में जब दिल्ली दरबार आयोजित किया गया था, जॉर्ज पंचम जो है भारत आए थे। लेकिन वास्तविक रूप में दिल्ली का आ, कलकत्ता से दिल्ली की राजधानी का ट्रांसफर 1912 में हुआ और ये अवसर था इसी राजधानी के परिवर्तन का, राजधानी के परिवर्तन का अवसर था। और उस समय राजधानी जिस समय परिवर्तित हो रही थी उस समय वायसराय जो थे, वायसराय जो थे उनका नाम था इन वायसराय महोदय का नाम था लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। क्या नाम था? लॉर्ड हार्डिंग सेकेंड। तो लॉर्ड हार्डिंग सेकेंड के समय में ही ये घटना घटित होती है और इसी समय एक विशेष घटने घटना के दौरान ही 23 दिसंबर 1912 की बात है, जब लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय जो है हाथी के ऊपर बैठ करके एक ट्रूप जा रहा था, इसका सवारी करते हुए दिल्ली की तरफ जा रहा था, उसका जो काफिला था उस काफिले के ऊपर बम फेंका गया था। इसमें मुख्य रूप से अगर हम देखें तो रासबिहारी बोस और सचिंद्र सान्याल की भूमिका थी। रास बिहारी बोस और सचिंद्र सान्याल की इसमें घटना थी, सान्याल, इनका योगदान था। अब हार्डिंग के ऊपर जब बम फेंका गया तो हार्डिंग जो है इसमें भी इसमें भी हार्डिंग जो है वो बच जाता है, हालांकि थोड़ा घायल जरूर होता है और इसके हाथी चला चालक जो थे वो सबकी मृत्यु हो जाती है, काफ़ी सारे लोगों को आ, मतलब नुकसान ज़रूर होता है, लेकिन इसमें हार्डिंग जो है वो बाल बाल बच जाता है। तो स्वाभाविक सी बात है कि बाद में फिर जांच हुई होगी तो इस संस्था के तमाम सारे जो लोग रहे होंगे उन लोगों के ऊपर फिर क्या किया गया होगा, धरपकड़ होनी शुरू करी गई होगी। तो इस मसले में, इस सिलसिले में, इस घटना के संदर्भ में अगर हम देखें तो तेरह लोगों को क्या किया गया, तेरह लोगों को कैद किया गया, यानी तेरह लोग जो है वो पकड़े गए। थर्टीन पीपल्स जो हैं वो दिल्ली षड्यंत्र केस में पकड़े गए। तो इनके ऊपर मुकदमा चलाया गया और मुकदमे का नाम भी यही था, दिल्ली षड्यंत्र केस, इसीलिए उसको जानते हैं। तो इनमें तमाम सारे जो लोग थे उनको इसमें से चार लोगों को फांसी की सज़ा दे दी गई थी। चार लोगों को फांसी की सज़ा दी गई, इसमें दीनानाथ हैं, हनुमंत हैं, हनुमंत शाह हैं और है ना ऐसे तमाम, और नहीं दीनानाथ और हनुमंत शाह ये तो ये तो निर्वासित कर दिए गए थे, लेकिन चार दूसरे लोग हैं उनको फांसी की सज़ा दी गई थी। तो दीनानाथ, हनुमंत राय और एक व्यक्ति और है, इनका नाम है बलराज, ये इन सब लोगों को निर्वासित कर दिया गया, देश से निकाल दिया गया। लेकिन इसमें से जो प्रमुख आरोपी थे रासबिहारी बोस, वो पकड़े नहीं गए और वो रासबिहारी बोस इसी घटना के बाद जो है वो जापान चले गए। रासबिहारी जो हैं वो इसी घटना के बाद कहाँ चले गए, जापान चले गए। अब ये इवेंट आपको ध्यान रखना है क्योंकि इससे रिलेटेड एक टर्म हम भी आगे पढ़ेंगे जब हम लोग आज़ाद हिंद फौज के बारे में पढ़ रहे होंगे तब। 1942 में इंडियन इंडिपेंडेंस लीग का गठन इन्होंने किया था और आज़ाद हिंद फौज की स्थापना में subhash chandra bose की सहायता करी थी। तो उस समय हम इस घटना को पढ़ेंगे 1942 में Indian Independence League, Indian इंडिपेंडेंस लीग 1942 में इसका गठन इन्होंने वहीं जापान से किया हुआ था। तो ये चीज़ आपको अभी आगे दोबारा पढ़ने को मिलेगी, लेकिन ये वही रास बिहारी बोस हैं जो दिल्ली षड्यंत्र केस में शामिल थे। तो इससे भी हमको पता चलता है कि हाँ, क्रांतिकारी संगठन वो जो था वो तेजी से चल रहा था, चीज़ें जो हैं वो काम कर रही थी, बहुत एक्टिवली काम कर रही थी, है ना। इसी में आपको आ, आ, एक नाम याद करना है, विलियम कर्जन वाइली की हत्या का। मदन लाल धींगरा का नाम आप लोगों ने सुना होगा। मदन लाल धींगरा लंदन महासचिव, लंदन सचिव हुआ करते थे विलियम कर्जन वाइली, उसकी गोली मार करके इन्होंने हत्या कर दी थी इंडिया हाउस में, इंडिया हाउस लंदन में, वहां जाकर के हत्या कर दी थी। तो ये भी एक क्रांतिकारी घटना ही है। इसी तरीके से मैडम भीकाजी कामा के बारे में भी आप समझ सकते हैं कि क्रांतिकारियों में अगर हम कहें तो उनको मदर ऑफ इंडियन रेवोल्यूशन कहा जाता है। मैडम भीकाजी कामा को क्रांति प्रसूता कहते हैं उनको। भारतीय राष्ट्र राष्ट्रीयता की महान पुजारन उनको कहा जाता है, ऐसा करके। और आपको मालूम है कि उन्होंने पहली बार झंडा भी बनाया था, प्रथम भारतीय जो तिरंगा झंडा है वो मैडम भीखाजी कामा ने ही बनाया था। तो भीखाजी कामा का भी नाम आप ले सकते हैं क्रांतिकारियों में, भीखाजी कामा का नाम, ठीक है। इनको हम लोग क्रांति प्रसूता के नाम से जानते हैं, क्रांति प्रसूता, या इनको हम लोग mother of Indian revolution, mother of Indian revolution के नाम से भी इनको जानते हैं। भारतीय क्रांति की माता के रूप में कहते हैं, भारतीय राष्ट्रीयता की महान पुजारन भी कहा जाता है इनको, भारतीय राष्ट्रीयता की महान पुजारन इनको कहा जाता है। अब इनके बारे में हमको ये ध्यान रखना है, जिस काम के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है ये, वो काम ये है कि इन्होंने ही प्रथम भारतीय तिरंगा ध्वज, तिरंगा ध्वज जो है वो डिजाइन किया था। तो पहला तिरंगा जो है वो इन्होंने ही बनाया था, जिसमें हरा, पीला और लाल, इसमें हरा, पीला और लाल, ये तीन रंग थे। इसके अलावा इसमें आठ जो हैं, आठ जो हैं वो कमल के फूल भी बने हुए थे, जो उस समय के आठ राज्यों के प्रतीक थे। आठ कमल फूल, तो आठ कमल फूल जो थे वो किसके प्रतीक थे? आठ राज्यों के प्रतीक। तो इसको भी हम लोग ध्यान रखेंगे, ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हम लोग को ध्यान रखना चाहिए। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि अच्छा, बीच में इसमें एक और शब्द भी लिखा हुआ है, वंदे मातरम। ये तिरंगे झंडे में वंदे मातरम, ये भी लिखा हुआ है। तो ये कुछ बेसिक फैक्ट्स हैं जो आपको ध्यान रखना है मैडम भीखाजी कामा के बारे में। ये बारे में ये बम्बई में पारसी परिवार से बिलोंग करती थी, ठीक है। वास्तविक रूप में देखा जाए तो ये भारतीय मूल की फ्रांसीसी नागरिक थी। वंदे मातरम और मदन तलवार ये इनके कह सकते हैं कि पुस्तकों के नाम है, किताबों के नाम है, ठीक है। तो ऐसे करके कुछ क्रांतिकारी संगठन थे जो उस समय काम कर रहे थे। कुछ क्रांतिकारी संगठन विदेशी भी थे, ऐसा नहीं कि सारे भारतीय क्रांतिकारी संगठन थे, कुछ विदेशी क्रांतिकारी संगठन भी थे, जिनमें बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक गदर पार्टी, बहुत ही इंपॉर्टेंट है एक गदर पार्टी। आप लोगों ने संभवतः इसका नाम जरूर सुना होगा। और ये गदर पार्टी यूएसए में थी, यूएसए के सैन फ्रांसिस्को में, सैन फ्रांसिस्को में इसको स्थापित किया गया था 1913 में। और इसमें संस्थापक सदस्यों का अगर नाम लिया जाए तो सोहन सिंह भकना का नाम इसमें आता है, जो कि इसके अध्यक्ष भी थे, ठीक है। सोहन सिंह, सोहन सिंह भकना ये इसके क्या थे, अध्यक्ष भी थे। और 1913 में, 1913 में इसको जो इन्होंने ये पार्टी का एस्टेब्लिशमेंट किया था, सैन फ्रांसिस्को के गदर पार्टी का जो एस्टेब्लिशमेंट है। अब यही गदर पार्टी है जो भारत में, पंजाब में भी क्रांति को लीड करेगी आगे चल करके, है ना। उसके बारे में भी आप लोगों ने सुना होगा। इसका जो पार्टी का जो मुख्यालय है वो युगांतर आश्रम के रूप में जाना जाता है। करतार सिंह, विष्णु सिंह पिंगले, हरिनाम सिंह, मौलवी बरकतुल्ला, ऐसे तमाम सारे जो लोग हैं, मैडम भीखाजी कामा जिनका नाम आपने लिखा, वो सब गदर पार्टी से बिलोंग करते हैं। रास बिहारी बोस भी गदर पार्टी से बिलोंग करते हैं। पंजाब में प्रमुख क्रांतिकारी थे लाला हरदयाल, अंग्रेजों के उत्पीड़न से पीड़ित होकर के वो 1911 में अमेरिका चले गए थे और वहाँ की कैलिफोर्निया की यूनिवर्सिटी में अध्यापन करने लगे। कुछ समय बाद उन्होंने भी राजनीति में अपने आप को इन्वॉल्व किया, तो सोहन सिंह भकना से उनकी मुलाकात हुई और इन्हीं के सुझाव पर उन्होंने गदर पार्टी जो है वो इस्टेब्लिश करी, गदर पार्टी। और ये गदर पार्टी भारत में जो है वो फिर हिंदुस्तान में जो औपनिवेशिक शासन उसके खिलाफ जो है वो गदर करती है। गदर पार्टी से हिंदुस्तान गदर नाम का एक समाचार पत्र भी आता था, हिंदुस्तान गदर नाम का एक पत्र जो है वो भी प्रकाशित किया जाता था। ये पत्र पहले उर्दू में छपता था, लेकिन बाद में फिर कई सारी भाषाओं में, पंजाबी या गुरुमुखी भाषा जो है उसमें, फिर अंग्रेजी, मराठी, गुजराती ऐसी भाषाओं में भी निकलना शुरू हुआ था।
वास्तविक रूप में बाद में इस संस्था को अमेरिका से तो चलाया जा रहा था, लेकिन 1914 से जब प्रथम विश्व युद्ध शुरू हुआ और कुछ समय पश्चात जब आ, आ, अमेरिका जो है वो प्रथम विश्व युद्ध में इन्वॉल्व हुआ तो उसने जो है इस संस्था को क्या कर दिया, गैर कानूनी घोषित कर दिया। और फिर लाला हरदयाल जो हैं वो 1914 में अपने साथियों को आ, अमेरिका छोड़ करके जर्मनी में जाकर के अपनी शरण ले लेते हैं। तो ये भी कुछ क्रांतिकारी संगठन थे जो मैंने आपको यहाँ पर बताए। क्लियर है सभी को, हाँ या नहीं? तो ये आपको क्रांतिकारियों का एक फेज है जो देखने को मिलता है। इसी में एक क्रांतिकारियों का फेज है जो आ, दूसरा चरण के रूप में जाना जाएगा, जो एचआरए और एचएसआरए के रूप में जाना जाएगा। किस रूप में जाना जाएगा? एचआरए और एचएसआरए के रूप में जाना जाएगा। तो उस एचआरए और एचएसआरए के बारे में, जिसमें आप bhagat singh और उनके साथियों के बारे में पढ़ते हैं, चंद्रशेखर आज़ाद जैसे महान क्रांतिकारियों के बारे में पढ़ते हैं, तो उन सब के बारे में हम लोग पढ़ेंगे अगले सेशन में। ठीक है, नेक्स्ट जो सेशन होगा उसमें पढ़ेंगे। अगला सेशन हमारा जो होगा वो फ्राइडे और सैटरडे में होगा। ठीक है, फ्राइडे और सैटरडे दो दिन आपको आधुनिक भारत का इतिहास देखने को मिलेगा, आधुनिक। और संडे की अगर हम बात करें तो संडे को हम जो है लेकर के आपके लिए वर्ल्ड हिस्ट्री आएंगे। ठीक है, वर्ल्ड हिस्ट्री, तो आप इसके लिए तैयार रहिए। वर्ल्ड हिस्ट्री आपकी शुरू होने वाली है फ्राइडे सैटरडे से हम ये वाला प्रोग्राम शुरू करने वाले हैं। ठीक है, तो I hope कि आपको ये तमाम सारे पॉइंट्स जो हैं वो अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे, आपने उसको एंजॉय किया होगा। इस लेक्चर की पीडीएफ आप प्राप्त कर सकते हैं इस ये टेलीग्राम से जुड़ करके, और हमारे साथ सोशल मीडिया में भी आप जुड़ सकते हैं virad dubey के नाम से। टेलीग्राम में भी आप virad dubey के नाम से सर्च करोगे तो हम मिल जाएंगे, लेकिन अगर आप लिंक ढूंढ रहे होंगे तो वो virad dubey जीरो वन के नाम से ही होगा। ठीक है, बाकी इस बैच के बारे में मैंने आप लोगों को बहुत ही शानदार तरीके से बता दिया है। एक बार फिर से आप लोगों को रिमाइंड करा देना चाहता हूं कि आज ही आप इस बैच में एडमिशन ले सकते हैं विरद लाइव कोड का इस्तेमाल करके। बहुत सारे स्टूडेंट ने पहले भी इस्तेमाल कर लिया है, तो उन लोगों को जल्दी ही सुविधा मिलेगी। P2I बैच जो है ये इंपॉर्टेंट है, आप ज़रूर इसमें 2024 की अगर प्रिपरेशन कर रहे हैं, 2024 को टारगेट कर रहे हैं, तो आपके लिए बहुत ही शानदार बैच हो सकता है। इसकी वैलिडिटी जो है वो ढाई वर्ष है, यानी 2.5 ईयर इसकी वैलिडिटी है, तो आप अच्छे से लंबे समय को लेकर के पढ़ाई भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाय the way अगर किसी दुर्भाग्यवश अगर आपका नहीं होता है सिलेक्शन तो, लेकिन हम 2024 को बहुत अच्छी तरीके से टारगेट करेंगे। प्री कम मेंस को लेकर के और प्री कम मेंस कम इंटरव्यू को लेकर के हम ये बैच टारगेट किए हैं, इसी वजह से P2I ये बैच है। तो किसी प्रकार की आपको इसमें असुविधा हो रही है एडमिशन लेने में तो आप हमसे संपर्क कर सकते हो हमारे टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर। ठीक है, इन सब जगहों पर आप हमसे संपर्क कर सकते हो। ये हमारा टेलीग्राम है, ये इंस्टाग्राम है, ये फेसबुक है। इसको आप स्कैन कर लेंगे तो स्कैन करके भी आप आसानी से हमारे साथ जुड़ सकते हैं।
तो चलिए फिर फिलहाल आज के इस सेशन में इतना ही, मुलाकात करेंगे अगले सत्र में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।
हिंदी में यूपीएससी की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।